फाइनली दोस्तों, shahrukh_khan की फिल्म dunki जिसको बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुई आज एक महीने का समय कंप्लीट हो चुका है। यानी दोस्तों dunki movie को आज बॉक्स ऑफिस पर तीसवां दिन है। तो बात करेंगे dunki movie आज तीसवें दिन कितनी कमाई कर रही है। वहीं दोस्तों dunki movie के तीस दिनों का टोटल इंडिया नेट कलेक्शन कितना हो चुका है, तो इस मूवी ने total world wide box office पर कितनी कमाई कर ली है। वहीं दोस्तों बात करेंगे आज रिलीज हुई पंकज त्रिपाठी की मूवी main Atal hun के पहले दिन के box office collection के बारे में। तो दोस्तों ये मूवी माननीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की बायोपिक है, उनके जीवन पर आधारित मूवी है, जिसमें दोस्तों उनके जीवन से जुड़ी हुई घटनाओं को दिखाया जाएगा। तो बात करेंगे दोस्तों दोनों फिल्मों की आज के box office collection के बारे में। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं पंकज त्रिपाठी की मूवी main Atal hun के बारे में। तो दोस्तों इस मूवी को रवि यादव के डायरेक्शन बनाया गया है, जिसका बजट है बीस करोड़ रुपए। वहीं दोस्तों इस मूवी को total world wide box office पर छह सौ स्क्रीन पर रिलीज किया गया है। जो दोस्तों काफ़ी कम स्क्रीन मिले हैं इस मूवी को। लेकिन दोस्तों बात करें ये मूवी पहले दिन कितनी कमाई कर रही है, तो दोस्तों main Atal hun movie पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई कर रही है। वहीं दोस्तों इस मूवी के पहले दिन का world wide box office collection दो करोड़ रुपए का होने जा रहा है। जो दोस्तों काफ़ी कम कमाई हुई है, लेकिन दोस्तों काफ़ी कम स्क्रीन पर इस मूवी को रिलीज किया गया है। अब दोस्तों देखना काफ़ी ज़बरदस्त होगा main Atal hun movie अपने लाइफ टाइम में कितनी कमाई करेगी। क्या दोस्तों ये मूवी अपने बजट को रिकवर कर बॉक्स ऑफिस पर एक हिट मूवी साबित हो पाएगी या नहीं, बताइए कमेंट बॉक्स में। वहीं दोस्तों देखना काफ़ी ज़बरदस्त होगा, ये मूवी को लोग देखते हैं, लोगों को कैसी पसंद आती है। अगर ये मूवी बेस्ट मूवी हुई तो दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर एक सुपर हिट मूवी पक्का ही होगी। वहीं दोस्तों अब बात करते हैं बॉलीवुड के किंग खान shahrukh_khan की फिल्म dunki के तीस दिनों के box office collection के बारे में। तो दोस्तों dunki movie को राजकुमार हिरानी के डायरेक्शन बनाया गया है, जिसका बजट है डेढ़ सौ करोड़ रुपए। इस मूवी में shahrukh_khan, Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, Boman Irani अहम किरदार में नजर आए थे। वहीं दोस्तों बात करें dunki movie के box office collection के बारे में, तो इस मूवी ने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर उनतीस करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई की थी। तो dunki movie ने पहले दिन वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर अट्ठावन करोड़ रुपए की कमाई की थी। वहीं दोस्तों इस मूवी ने दूसरे दिन बीस करोड़ बारह लाख रुपए कमाए थे। तीसरे दिन इस मूवी ने पच्चीस करोड़ इकसठ लाख रुपए की कमाई की थी। और dunki movie ने चौथे दिन संडे को, पहले संडे को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तीस करोड़ सत्तर लाख रुपए कमाए थे। तो इस मूवी ने पहले हफ्ते में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक सौ साठ करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई की थी। और dunki movie ने पहले हफ्ते में वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ तेईस करोड़ सतहत्तर लाख रुपए की कमाई की थी। वहीं दोस्तों dunki movie ने दूसरे हफ्ते में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर छियालीस करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमाए थे। तो तीसरे हफ्ते में इस मूवी ने पंद्रह करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई की थी। dunki movie ने चौथे हफ्ते में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए कमाए थे। तो दोस्तों इस मूवी को आज बॉक्स ऑफिस पर तीसवां दिन, इसी के साथ दोस्तों ये मूवी आज तीसवें दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बीस लाख रुपए की कमाई कर रही है।
वहीं दोस्तों dunki movie के तीस दिनों का total Indian box office collection 225 crore सत्तासी लाख रुपए का हो चुका है। इस मूवी ने अभी तक total world wide box office पर चार सौ चौंसठ करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई कर ली है। तो दोस्तों कलेक्शन के हिसाब से shahrukh_khan की फिल्म dunki box office पर एक सुपरहिट मूवी साबित हो चुकी है और दोस्तों इस मूवी के शो जो काफ़ी कम हो चुके हैं। अब दोस्तों देखना काफ़ी ज़बरदस्त होगा dunki movie का life time box office collection कितना होता है। क्या दोस्तों ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर मूवी साबित हो पाएगी या नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। लेकिन दोस्तों अगर आपने दोनों फिल्मों को देखा है, दोनों में से आपको सबसे बेस्ट मूवी कौन सी लगी है कमेंट बॉक्स के माध्यम से कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप सभी लोगों को धन्यवाद।